हर एक बंदा जो है वो एसएससी की प्रिपरेशन करा रहा है, यूपीएससी की प्रिपरेशन करा रहा है। आठ साल हो गए, दस साल हो गए, पाँच साल हो गए, चार साल हो गए, लेकिन अभी तक उनके हाथों में जो है वो कुछ लगा ही नहीं है। जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel Alpha all in one Aftab में। दोस्तों, top three demanding most skilled future proof courses आप लोगों को मैं बताने वाला हूं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारे समाज के अंदर गवर्नमेंट जॉब को लेकर कितने सारी चीज़ें जो है वो है, यानी कि हर एक दस कदम पर अगर जहाँ पर ट्यूशन चलते हों वहाँ पर आप जाकर देख लीजिए, हर एक बंदा जो है वो एसएससी की प्रिपरेशन में लगा हुआ है। हर एक बंदा जो है वो एसएससी की प्रिपरेशन करा रहा है, यूपीएससी की प्रिपरेशन करा रहा है। आठ साल हो गए, दस साल हो गए, पाँच साल हो गए, चार साल हो गए, लेकिन अभी तक उनके हाथों में जो है वो कुछ लगा ही नहीं है। यानी कि किसी ने कह दिया जी कि आपके बच्चे को यूपीएससी कराओ, किसी ने कह दिया जी कि आप अपने बच्चे को एसएससी कराओ, गवर्नमेंट जॉब ही सबसे बेहतर है। तो दोस्तों, हमारे घर वाले, हमारे रिश्तेदार सब फोर्स करते हैं कि भाई यही कर लो, यही कर लो। तो आप जो है आप भी तैयार हो जाते हैं उनकी बातों में दबकर और अपने फ्यूचर को बर्बाद करने की ओर बढ़ चुके हैं। दोस्तों, अगर आप कहेंगे तो इस पर एक सेपरेट वीडियो मैं ला ला सकता हूं आप लोगों के लिए और आप लोगों को दिखा सकता हूं कि गवर्नमेंट जॉब बेटर है या प्राइवेट जॉब जो है वो बेटर है, या फिर आप लोगों को अपना बिजनेस करना चाहिए किसी डिमांडिंग स्किल को सीखने के बाद। कोई बात नहीं दोस्तों, बने रहिए इस वीडियो में। मैं आप लोगों को बताने वाला हूं ऐसे कोर्सेज जो कि आप लोगों के सपनों को पूरा करेगा, आप लोगों को ऊंचाइयों तक लेके जाएगा। दोस्तों, लास्ट में एक टिप भी दूंगा जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन टिप होने वाली है। तो दोस्तों, लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे इस चैनल को अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है। दोस्तों, पहला कोर्स जो है वो है डिज़ाइनिंग का। दोस्तों, डिज़ाइनिंग में भी मैंने इसको चार भाग में बांट रखा है। डिज़ाइनिंग में पहला आ जाता है इंटीरियर डिज़ाइनर। इंटीरियर डिज़ाइनर क्या करता है, जैसे आप लोगों ने कोई नया घर ख़रीदा, उसमें किचन कहाँ पे होगा, बेडरूम कैसा होगा, हॉल कैसा होगा, ड्राइंग रूम इत्यादि जो भी चीज़ें होती है वो सारी चीज़ें इंटीरियर डिज़ाइनर जो होता है वो डिज़ाइन करता है। दोस्तों, इंटीरियर डिज़ाइनर कैसे काम करता है, वो टू डी या फिर थ्री डी में एनिमेशन को क्रिएट करता है। जैसे कि आपके ड्रॉर्स कहाँ पर होंगे किचन में, आपका कबर्ड कैसा होगा आपके बेडरूम में, आपके हॉल में कैसी मैट लगेगी, कैसा वॉलपेपर होना चाहिए जिससे आपका घर जो है वो खूबसूरत दिखने लगे और काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन दिखे। आपका टीवी सेटअप कहाँ पे होगा, आपका होम थिएटर कहाँ पे होगा, आपका प्रोजेक्टर कहाँ पे होगा। अगर आप कोई प्रोजेक्टर बनाते हैं या फिर आप अपने ऑफिसेज़ के लिए डेकोरेशन चाहते हैं तो आपके ऑफिस में मीटिंग रूम कैसा दिखना चाहिए इत्यादि जो भी चीज़ें हैं वो एक इंटीरियर डिज़ाइनर जो होता है वो डिज़ाइन करता है।
दोस्तों मोस्ट डिमांडिंग स्किल में आ जाता है दूसरा, वो है कोडिंग। दोस्तों आप लोग जैसा कि जानते ही होंगे कि कोडिंग जो है वो आज के समय में कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। जैसे कि दोस्तों आप लोगों को सी प्लस प्लस सीखना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर आप लोगों को गवर्नमेंट जॉब चाहिए तो आप लोगों को सी प्लस प्लस सीखना पड़ेगा और उसका certificate भी आप लोगों के पास होना चाहिए। नया रूल जो है वो ये बताता है हमें। दोस्तों कोडिंग जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन तरीके से आप लोग सीख सकते हैं। इसके अंदर दोस्तों इंटरनेट कोडिंग, ऐप डेवलपमेंट और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, ब्लॉकचेन जैसे बिटकॉइन, ये सारी चीज़ें जो है वो आप लोगों को आज के समय में देखने को मिलती है। कोडिंग से आप लोग क्या कर सकते हैं, जैसे कि आप किसी एप्लीकेशन को डेवलप कर सकते हैं, बना सकते हैं, उसमें एड्स कहाँ पर आएंगी, कितनी देर में आएंगी, ये सारी चीज़ें जो है वो आप लोग ऐप डेवलपर बनकर कर सकते हैं। आप लोग सॉफ्टवेयर डेवलप भी कर सकते हैं, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा अवस्त है, ये भी एक सॉफ्टवेयर है जो कि वायरसेस को ख़त्म करता है आप लोगों के पीसी से, और काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो आप लोग कर सकते हैं। अगर आप लोगों की रुचि है तो आप लोग इसको सीखें। इंडिया में रहकर भी आप लोग काफ़ी अच्छा कमा सकते हैं। 4 लाख रुपए पर ईयर जो है वो आप लोगों की सैलरी जो है यहाँ पर भी मिल सकती है। अपॉर्चुनिटी जो है वो बहुत सारी है, जैसे कि टेक महिंद्रा हो गया, टाटा हो गया, विप्रो हो गया, एप्पल, गूगल, इन सभी कंपनीज़ में आप लोग ज्वाइनिंग भी है जो है वो ले सकते हैं इनके सॉफ्टवेयर डिपार्टमेंट के अंदर, जहां पर आप लोग कोडिंग करके इन लोगों के लिए सॉफ्टवेयर को डेवलप कर सकते हैं। थर्ड कोर्स है जो कि आप लोगों की ज़िंदगी को प्रॉपर चेंज कर देने वाला है, वो है डिजिटल मार्केटिंग। दोस्तों डिजिटल मार्केटिंग में भी मैंने इसको 4 पॉइंट्स में बांटा हुआ है। इसकी स्टार्टिंग सैलरी जो है वो है 5 लाख रुपए। आप लोग 5 लाख रुपए तक जो है वो अर्न कर सकते हैं डिजिटल मार्केटिंग से। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर बन सकते हैं आप लोग। सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके काफ़ी लोगों तक अपनी रीच को पहुंचा सकते हैं, अपने कंटेंट को पहुंचा सकते हैं। अगर आप लोगों किसी को भी कोई नया सॉफ्टवेयर ख़रीदवाना चाहते हैं, किसी कंपनी ने आपको पे किया है और आप लोग अपने कस्टमर या फिर आप लोगों के जो फैंस हैं उन तक पहुंचाना चाहते हैं, तो अगर आप लोगों की इंगेजमेंट ज़्यादा है तो आप लोग जो है वो काम कर सकते हैं। एड्स, एड्स को सीखना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। एडसेंस में कैसे काम करते हैं, किस तरीके से पे आउट आता है, पे आउट जाता है, ये सारी चीज़ें आप लोग एडसेंस में सीख सकते हैं। एफिलिएट, दोस्तों आज के समय में एफिलिएट की भी बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, क्योंकि एफिलिएट करके आप लोग कुछ नहीं करके भी आप लोग जो है 2 से 4 लाख रुपए तक आराम से कमा सकते हो अपने घर बैठे बैठे। दोस्तों एफिलिएट में क्या होता है कि अगर जैसे आप लोगों का यूट्यूब चैनल है या फिर कोई इंस्टाग्राम का पेज है, आप लोग जो गियर्स यूज़ करते हैं वो, या फिर कोई नया प्रोडक्ट आया है वो, मान लीजिए कोई नया फ़ोन आया है, अमेज़ोन से आप लोग उस नए फ़ोन की एफिलिएट लिंक को कॉपी करेंगे और अपने पोस्ट में पेस्ट करके उसको सेंड कर देंगे या फिर पोस्ट कर देंगे, तो वहाँ पर जितने लोग भी उसको क्लिक करेंगे, जब वो लोग उसको परचेज़ करेंगे तो आप लोगों को भी जो कमीशन होगा वो मिल जाएगा। दोस्तों आप लोग इंटरनेट इन्फ्लुएंसर भी बन सकते हैं, जहाँ पर आप लोगों को इंटरनेट के द्वारा लोगों को सिखाने का मौका मिल जाएगा या फिर लोगों के साथ इंटरेक्ट करने का मौका मिल जाएगा। जैसे आप लोग एफिलिएट में करते हैं वैसा ही कुछ इंटरनेट इन्फ्लुएंसिंग में भी होता है। कंटेंट मार्केटिंग भी कर सकते हैं आप लोग। इसमें आप लोग पाँच लाख रुपए तक जो है वो अर्न कर सकते हैं। डिजिटल मार्केटिंग सीखने के बाद से आप खुद का भी एक बिजनेस जो है वो स्टार्टअप दे सकते हैं। दोस्तों टिप जो है वो ये है कि आप लोग जो है सीखने की कोई उम्र नहीं होती, आप लोग जो है यूट्यूब से सीख सकते हैं। यूट्यूब से बड़ा कोई प्लेटफॉर्म नहीं है। आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आया हो तो आप लोग लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें चैनल को।